हेलो, गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे। तो स्वागत है आप लोगों का हमारे एक न्यू ब्लॉग में। तो आज हमारे यहाँ पे है मेहंदी का फंक्शन और ना आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कि हमारे यहाँ पे किस तरीके की मेहंदी लगाई है। मैंने ना ज़्यादा वीडियो वगैरह नहीं बनाई है, बस फ़ोटो वगैरह ली थी और फ़ोटो से ही हम आप लोगों को बता देंगे। और आज ना हम लोग जा रहे हैं घूमने, तो मैं निकल पड़ी है आज। और ना आज ही हमारे यहाँ पे मंडप है, तो मंडप लेने भी जाएंगे, तो आप लोगों को दिखाएंगे कि तो आप लोगों को दिखाएंगे कि हम कहाँ से मंडप लेने जा रहे हैं। तो हम दोनों बहनें और भैया हमारे बच्चे बाकी यानी कि काफ़ी लोग गए थे। और यहाँ पे हम आए हैं खेत पर और यहाँ पे बहुत ही अच्छे चने का साग है। और यहाँ पे ना ये चीज़ बताइए कमेंट करके ये क्या है। बचपन में ना हम लोगों ने बहुत सारी खाई थी ये, और ये ना हल्की खट्टी मीठी सी लगती है। और यहाँ पे हल्दी भी है, बेरिया है। और यहाँ पे हम आए हैं चने का साग लेने, क्योंकि कुछ भाई लोगों का मन है जिन्होंने चने का साग नहीं खाया है, तो उनका मन है कि आज शाम को ना चने का साग बनाना, तो ख़ास करके उनकी ही डिमांड से बनना है। तो यहाँ पे मैंने सोया, मेथी, पालक और ना धनिया सारी चीज़ें मैं मैंने यहाँ से ले ली हैं। और यहाँ पे हमारी अम्मा ने यहाँ पे देखिए क्या क्या सब्जी लगाई है, आप लोगों को दिखाएंगे। तो यहाँ पे ना सारी सब्जियाँ लगाई हैं, क्योंकि यहाँ मेरा ना हमारे यहाँ पे ना पहले आम का बाग था, ये पूरा सूख चुका है। आठ दस सालों में ना पूरा बाग सूख चुका है। और यहाँ पे देखिए करेला वगैरह भी है और बहुत सारे करेले भी यहाँ पे लगे हैं। तो अमरूद का बाग जो सूख, अरे सॉरी, आम का बाग ना सूख चुका है। तो यहाँ पे ना हमारे घर में जितने मतलब भाई हैं हमारे पापा, तो यहाँ बंटवारे से सभी लोगों ने ना थोड़ी थोड़ी अपनी सब्जी की है उसी जगह में, क्योंकि बाग वगैरह तो सूख गया था और एक दो ही पेड़ बचे हैं, बाकी की पूरा बाग सूख चुका है। तो यहाँ पे मैंने मेथी, सोया, पालक सारी चीज़ें ले ली हैं। तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें ले ली हैं और आप लोगों को ना पूरा दिखाएंगे पूरा ब्लॉग में कि कहाँ कहाँ से मैंने, कहाँ से मैंने चने का साग लिया है। और आप लोग पूरा ब्लॉग देखना है तभी आप लोगों को पता चलेगा।
और आज ना हमारे यहाँ पे मेहंदी का भी फ़ंक्शन है तो मेहंदी की क्लिप ना मैं सबसे लास्ट में डाली हुई है, क्योंकि ना सही से एडिटिंग नहीं हो पाती है यहाँ पे, क्योंकि सबसे ज़्यादा नेटवर्क की प्रॉब्लम है। तो आप लोग समझ सकते हो कि शादी वाले घर में ना एडिटिंग वगैरह करना बहुत ही बड़ा मुश्किल काम होता है। और ना यहाँ पे क्या है, नेटवर्क की ही सबसे ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है। बाहर जाके एडिटिंग वगैरह करके ले जाओ, फिर अपलोड करो जाके। और जहाँ से हम मेथी पालक साग ले रहे हैं, उधर ही मुझे एडिट वो अपलोड करना पड़ता है वीडियोस। और ना तो आप लोगों के साथ सारी चीज़ें शेयर करेंगे, हमारे यहाँ पे किस तरीके की रस्में होती हैं। और आज ही है मंडप तो आज ही मंडप गाड़ा जाएगा। और ना <clears throat> यहाँ पे हमारे यहाँ पे ना जीजा लोग गाड़ते हैं, यानी कि दामाद लोग। और आप लोग, आप लोगों के यहाँ पे कौन गाड़ता है कमेंट करके बताना। तो यहाँ से मैं निकल पड़ी हैं और ये देखिए हमारे यहाँ पे ना बैंगन भी है, सारी सब्ज़ियाँ लगी हुई हैं, भिंडी, बैंगन और यानी कि भटकना नहीं पड़ेगा इधर उधर कि यहाँ से लो को वहाँ से लो। और यहाँ देखिए बेरिया भी है, बहुत ही अच्छे अच्छे बेर लगे हैं। तो हम लोग निकल पड़े हैं।
बड़ा हुआ तो क्या हुआ, सबसे पेड़ पेड़ खजूर। पंछी तक छाया नहीं, फल लागे अत दूर।
तो ये है चने का साग और
ये बोल रही है इंडिया।
तो ये है हमारे पापा के खेत और मैं यहाँ पे आ चुकी हूँ। और यहाँ से मैंने चने का साग खोटा है और ना बहुत ही अच्छा चने का साग लगाया है हमारी अम्मा ने। तो निकल पड़े हैं अब घर के लिए। तो यहाँ पे होने लगी है शाम को मंडप गाड़ने की रस्म और ना हमारे यहाँ पे ना बहुत ज़्यादा सभी लोगों ने डांस किया है। डांस वाले मैंने ना शॉर्ट वीडियो में आपको मिलेंगे देखने को। तो यहाँ पे हमारे पतिदेव ना बहुत आने में लेट हो गए थे, तो इस वजह से थोड़ा लेट हो गया था मंडप गड़ना। और ना यहाँ पे थापों की बारी आ गई है, तो ये हमारी भाभी हैं और ये थापी लगा रही हैं। तो यहाँ पे मंडप गड़ चुका है और और ना <laughs> रात का वक्त था तो थोड़ा थोड़ा कहते नहीं शगुन के अनुसार थोड़े थोड़े थापे लगाए गए हैं, ज़्यादा नहीं किसी के कपड़े गंदे किए गए हैं क्योंकि सर्दी का मौसम है। और यहाँ पे मंडप के और पास ना जो गगरी वगैरह रखते हैं ना, तो यहाँ पे शगुन के तौर पे ये मेरी मम्मी ने मटकी ले ली थी छोटी छोटी तो हम ना घी से सतिया बना रहे हैं स्वास्थ्य हम और दीदी, क्योंकि बहनों का ही काम होता है ना तो यहाँ पे वही सब चल रही है रस्म। और <clears throat> शादी में ना अच्छा लगता है जब ये सारी रस्में होती हैं। और ना आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि किस किस के यहाँ पे इस तरीके की रस्में की जाती हैं। तो यहाँ पे हमारी भाभी थी ना, गाने गा रही थी और वो भी हम लोग उनकी ननद लगते हैं तो आप लोग सोच ही सकते हो किस तरीके के गाने गा रही थी। तो इस वजह से ना मैंने वो वाली आवाज़ नहीं लग, लगाई है रियल, हमने ना वॉइस आवाज़ दी है। तो मैंने कहा कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, आप जितना चाहो उतना उस तरीके के गाने गा सकती हो हम लोगों के लिए। तो हम लोग बस यही सतिया वगैरह बना रहे थे। तो पहले ना दीदी कलश भरेंगी, उसके बाद ना हम भरेंगे। तो अभी आप लोगों को देखने को मिलेगा आगे वीडियो में। और यहाँ पे हमारे यहाँ पे इस तरीके की रस्में होती हैं और चावल के आटे का वो लगाए जाते हैं, वो दीवार पे और मंडप पे, वो क्या बोलते हैं, हमारे यहाँ पे ना दुधिया बोलते हैं, आप लोगों के यहाँ क्या बोलते हैं कमेंट करके बताना। और यहाँ पे दीदी ना हमारा, हमारी दीदी ना कलश भरने लगी हैं, तो बोली एक हम भर दे रहे हैं और बाकी के तुम भर देना। और मैंने कहा ठीक है। तो ये लोटे से भर रही थी तो बुआ मना कर रही थी कि उससे मत भरो, क्योंकि बाल्टी से डायरेक्ट भरो, ये ऐसे करके नहीं भरे जाते हैं कलश। तो मैंने कहा पानी थोड़ा सा और लेके आओ तभी सारे उसमें हो पाएगा कलश में। तो मैंने ना इस तरीके से कलश भरने का नंबर लगा दिया है और आप लोग देख सकते हो मेरा बिल्कुल यहाँ पे अच्छा अब ब्लॉग नहीं बन पाया, क्योंकि यहाँ पे मेरी शक्ल ही नहीं आप लोगों को दिख रही है। और इसीलिए तो हम ना ब्लॉग अच्छा नहीं बना पाते, अपने हाथ से खुद हर चीज़ अच्छी लगती है। तो मैंने यहाँ पे बनवाया था तो सही नहीं बन पाया। तो गाइस यहाँ पे चल रही हैं ये सारी रस्में। तो इसी के साथ मैं ना इस वाले ब्लॉग को यहाँ पे एंड कर रही हूँ। और अगर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। और आज का मेरा छोटा सा ब्लॉग पसंद आया हो तो कमेंट करें। तो मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ और इसी तरीके की आपको सारी रस्में हमारे यहाँ की मिलती रहेंगी। और किस किस के यहाँ पे ऐसी रस्में होती हैं कमेंट करके ज़रूर बताना। और हमारे यहाँ पे ना, हमारे इटावा की तरफ ना ऐसी इसी तरीके की रस्में होती हैं और ना बहुत ही अच्छा लगता है।
तो शादी ब्याह का माहौल है और ना इसलिए आप लोगों को सही टाइम से वीडियो वगैरह नहीं मिल पा रहे हैं। तो मिलते हैं नए वीडियो तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। और ये रखी है हमारे भाई के हाथ की मेहंदी, यानी कि दूल्हे की, और ये मैंने खुद अपने हाथों से लगाई है। कुछ खास ज़्यादा अच्छी नहीं लगा पाई और ये ना भाई ने बहुत ही सुपर मेहंदी।